भारत में फिर से कोरोना के केसेस लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन इस बार क्या सावधानी बरतनी है, किस तरीके से कोविड को हैंडल किया जाए, क्या फिर से लॉकडाउन की स्थिति बन सकती है, बात करते हैं सीनियर Dr Sandeep Nayar जी से। सर, फिर से केसेस बढ़ रहे हैं, किस तरीके से देखते हैं इस बार?
देखिए, ये कोविड कभी भी ख़त्म नहीं हुआ था, लेकिन मिनिमम छुटपुट छुटपुट कुछ कुछ केसेस आ रहे थे, मगर अब फिर से नंबर केसेस बढ़े हैं। ओमिक्रॉन का एक डिफरेंट वेरिएंट XBB जो इस टाइम ज़्यादा देखा जा रहा है। अच्छी बात यह है कि ज़्यादा सीवियर फॉर्म केसेस नहीं आए हैं, लेकिन नंबर बढ़ रहे हैं और ज़्यादातर वो प्रभावित हो रहे हैं या जिनको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ रही है, जो कोई ना कोई कोमॉर्बिड कंडीशन है, यानी कि किसी और को कोई और बीमारी है, कोई हार्ट की बीमारी है, लंग्स की बीमारी है, किडनी की बीमारी है, तो उनमें अगर कोविड होता है तो हमें थोड़ा सावधानी से रहता है। लेकिन अगर इम्यूनो कॉम्पिटेंट जो नॉर्मल पेशेंट जिनको हो रहा है वो घर में ही होम आइसोलेशन से ही ठीक हो रहे हैं।
सर, हम दो लहर देख चुके हैं, दो लहर से हमने क्या कुछ सीखा? क्या इस बार हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, क्या हम तैयार हैं, मेडिकली फिट है इंडिया इस बार अगर कुछ अनहोनी होती है तो?
देखिए, कई छोटी-छोटी लहरें आई और बल्कि तीन बड़ी लहरें हम अगर हम कहें तो एक पहली लहर थी, उसके बाद डेल्टा वायरस था और फिर ओमिक्रॉन वायरस था। ये तीन जो मेन थी आई थी, लेकिन बाकी छोटी-छोटी तो आती रहेंगी और ये होता रहेगा। अब एंडेमिक सा बन जाएगा कोविड के थोड़े-थोड़े केसेस आ रहे हैं तो ये थोड़ा सा आ, आ, उस तरह से रहेगा। लेकिन ये कहना कि हम इसको ख़त्म कर सकेंगे ये अभी बड़ा अर्ली टू से है। I hope हम कर पाएँ। मगर एक बात ज़रूर है, क्योंकि अब हम वैक्सीनेटेड हैं, क्योंकि एक हर्ड इम्यूनिटी भी हो चुकी है जाने की जो, क्योंकि काफ़ी लोग प्रभावित हो चुके हैं तो उनकी कुछ इम्यूनिटी भी रहती है, तो ये हम इससे लड़ पा रहे हैं। कितने सावधान हैं? डेफिनेटली हम सावधान पूरे हैं इनसे के लिए, because हमने काफ़ी कुछ सीखा है। अपने जो पहले कोविड जब नया आया था तो किसी को मालूम नहीं था ये दुश्मन कैसा है। अब क्योंकि मालूम है तो हमारे पास सारी सावधानियां हैं, सब आ, हमारे पास वो मौजूद है चीज़ें जिससे हम लड़ सकते हैं। एक टाइम पे ऑक्सीजन की भी सप्लाई में थोड़ी प्रॉब्लम आई थी, लेकिन अब हमारे पास पर्याप्त ऑक्सीजन है, पर्याप्त बेड्स हैं, सारे तैयार हैं इससे लड़ने के लिए। हमें मालूम है कि क्या-क्या दवाइयाँ काम नहीं करती और क्या करती हैं और किन पेशेंट्स को, तो वो सब चीज़ें चल रही हैं।
XBB variant की जो आप बात कर रहे हैं वो सर कितना खतरनाक है और पहले के वेरिएंट से किस तरीके से अलग है?
XBB variant भी एक तरह से ओमिक्रॉन के टाइप का ही वेरिएंट है। थोड़ा सा आ, हमारे को जो अभी तक पेशेंट्स आ रहे हैं उसमें अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ज़्यादा इन्वॉल्व है, खांसी, ज़ुकाम, हाई ग्रेड फीवर, गले में दर्द, ये सब ज़्यादा आ रहे हैं। लेकिन सबके सब पेशेंट ठीक हो रहे हैं, सिर्फ कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट दे रहे हैं, हम उनको ज़्यादा नहीं दे रहे हैं, होम आइसोलेशन में ही, घर में ही वो ट्रीट हो रहे हैं।
जो पेशेंट एडमिट हो रहे हैं, जो ज़्यादा सीवियर होते हैं, जिनका ऑक्सीजन फॉल कर रहा है, वो बहुत ही कम है और उनके लिए ज़रूर हम उसके लिए स्पेसिफिक मेडिसिन देते हैं। लेकिन 95, 98, 99 परसेंट पेशेंट से घर में ही ठीक हो रहे हैं।
सर, इस बार हमें क्या एक्स्ट्रा ध्यान रखने की ज़रूरत है या फिर कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर है वही हम लागू फिर से करें?
कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर हमेशा रहेगा, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग, हैंड हाइजीन और मास्क तो रहेगा ही रहेगा। इन एडिशन हमको वैक्सीनेट करना है, जिसने प्रिकॉशनरी डोज या बूस्टर डोज जो भी आप कह लीजिए थर्ड डोज को, उसको ज़रूर लगाना है। कई लोगों ने अभी तक नहीं लगाया, तो मेरी विनती है उनसे कि आप प्लीज़ लगवा लीजिए। हमें इन ये जो वायरसेस होते हैं, जो एपिडेमिक पैंडेमिक्स बन के आते हैं, इनको वायरस को बचाने के लिए एक वैक्सीनेशन ही एक हमारे पास तरीका है जो हम बचा पाए। चाहे वो पोलियो था, चाहे वो जो भी बाकी हमारी बीमारियां हुई थी, हमको कोविड को भी इसी तरह से हम वैक्सीनेशन से और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर से बचाएंगे।
सर, एक्सबीबी वेरिएंट की तो आपने बात की, लेकिन S three N two virus है वो सर किस तरीके से अलग है इसमें?
जी, H three N two viruses अब कुछ कम हो गए केसेस, बीच में वो काफ़ी ज़्यादा आ रहे थे। वो स्वाइन फ्लू का एक वेरिएंट था, एच वन एन वन जो था उसी का भी वेरिएंट था, उसमें भी हाई ग्रेड फीवर और सांस की तकलीफ और खांसी ज़ुकाम रह रहा था, लेकिन वो ज़्यादा देर रहता नहीं है, वो फाइव टू सेवन डेज़ में ख़त्म हो जाता है। अनलाइक कोविड जो तो दस से पंद्रह दिन और इवन मोर रहता है, उसके इंक्यूबेशन एच थ्री एन टू का बहुत कम था। हाँ, और उसके लिए हमारे पास दवाई भी थी, हम उसको ओसेल्टामिविर जिनको दे रहे थे उसमें एक्ट भी करती है, तो वो इतना ज़्यादा हमें तंग नहीं किया, कुछ टाइम पे किया है, लेकिन आज की डेट में तो वो कम हो गया है।
एक आखिरी सवाल सर, अभी हज़ारों में केसेस आ रहे हैं, क्या ये लाखों में जा सकते हैं? क्या फिर से पहली जैसी स्थिति लॉकडाउन वाली हो सकती है?
सिर्फ भगवान ना करे, और मेरे को उम्मीद भी कम है कि उस तरह फिर जाएगा। उसके दो तीन कारण है। एक, जैसे मैंने कहा हम वैक्सीनेटेड है, हमें ज़्यादा सीवियर फॉर्म नहीं आ रहा है। दूसरा, क्योंकि हम प्रॉपर कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जो प्रिकॉशंस हैं वो हम सीख चुके हैं, हमें मास्क लगाना आ गया है, आदत पड़ गई है, हमें सोशल डिस्टेंसिंग और हैंड हाइजीन और ये सैनिटाइज़र और वॉशिंग ये सब चीज़ें हमें समझ आ गई है। तीसरा, अब आ, लोग मोर जागरूक हो गए हैं कि भाई ये बीमारी है, तो लोग भी बोल देते हैं भाई मास्क डालिए, अगर कोई मास्क नहीं डाला होता है ऐसी जगह पे जहाँ पे भीड़ वाली जगह है। फिर एट द सेम टाइम फिर मैं सबसे रिक्वेस्ट यही करूँगा कि भीड़ से बचें, अननेसेसरली बाहर मत जाएं। अगर भीड़ वाली जगह में जाने हैं तो अपना कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करें, खासकर जिनकी इम्यूनिटी कम है, जिनको कोई बीमारी है सांस की, किडनीज़ की, लंग्स की, तो प्लीज़ अपने आप का पूरा ध्यान दें। और ज़रा सा भी फीवर या कोई ऐसी बात हो तो प्लीज़ आप इन्वेस्टिगेट करें और अपने फिजिशियन से परामर्श करें।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।